So hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आप सैमसंग के फ़ोन यूज़ करते हैं और आप अगर अपने सैमसंग के डिवाइस में पेन ड्राइव को कनेक्ट करते हैं और आपको कुछ टाइप का एरर देखने को मिलता है जिसमें लिखा रहता है issue with SanDisk USB drive. Simple आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बोला जाता है फॉर्मेट दिस यूएसबी ड्राइव, और ना चाहते हुए भी काफ़ी लोग इसको कर देते हैं फॉर्मेट, बट आपको यहाँ पे फॉर्मेट करने की ज़रूरत नहीं है। ये प्रॉब्लम को आप लोग कैसे फिक्स करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। अभी हमारे फ़ोन में पेन ड्राइव कनेक्ट है, बट फिर भी यहाँ पे पेन ड्राइव शो नहीं हो रहा है। इसी टाइप का हमें एरर देखने को मिल रहा है। काफ़ी लोग इसको कर देते हैं फॉर्मेट, बट फॉर्मेट करने की यहाँ पे ज़रूरत नहीं है। और ये जो प्रॉब्लम है खास करके हमने देखा है सैमसंग के फ़ोनों में ही, ठीक है। तो यह प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए आपको दो एप्लीकेशंस की ज़रूरत पड़ेगी। फर्स्ट ऑफ ऑल आप ओपन करेंगे अपने फ़ोन में प्ले स्टोर। सबसे पहले आपको जो ऐप की ज़रूरत पड़ेगी उसका नाम है N T F C F S hard disk reader for mobile. Simple आप इस पर क्लिक करें, इस टाइप का ये एप्लीकेशन रहेगा। आपको सिंपल इसे इंस्टॉल कर लेना है। ऑलमोस्ट टेन एम बी का एप्लीकेशन है। ये हो गया आपका फर्स्ट एप्लीकेशन, ठीक है। उसके बाद ये ऐप डाउनलोड होने के बाद जो है हमें एक दूसरा ऐप भी डाउनलोड करना होगा और वो ऐप का नाम है टोटल कमांडर फाइल मैनेजर, ठीक है। ध्यानपूर्वक आप लोग देख लीजिएगा इसको, आप इसे डाउनलोड कर लीजिएगा। ये तो ऑलमोस्ट तीन एम बी का भी एप्लीकेशन नहीं है, तो सिंपल आप इन ऐप को डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। अब जैसे ही हम इन ऐप को डाउनलोड करेंगे हमें इंटरनेट की भी ज़रूरत यहाँ पे नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम पहला जो ऐप हमने डाउनलोड किया था एन एन टी एफ सी वाला, एफ एस वाला, सिंपल हम उसे ओपन करेंगे। इस टाइप का आपको उसमें इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो सिंपल हम यहाँ पे स्क्रॉल करेंगे, I agree पे क्लिक करते हैं, फिर से I agree पे क्लिक करेंगे। देन यहाँ पे अब इस टाइप का आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा, Microsoft E X F A T N T F C for U S B by Paragon software, ठीक है। तो ओके पे हम क्लिक करेंगे इसको। कनेक्टिंग यू एस बी डिवाइस, यहाँ पे थोड़ा सा लोडिंग लेगा। देन यहाँ पे आपको I don't want to receive news, इस पे आप लोग को क्लिक करना होगा। अब यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल रहा है माउंट का, ठीक है। तो सिंपल आपको माउंट पे क्लिक करना होगा। माउंट पे क्लिक करने के बाद जो है आपको स्टार्ट ट्रायल पे क्लिक करना है। Then sign in with Google पे कर देना है क्लिक आपको। और साइन इन वाला जो साइन इन वाला जो प्रोसेस है बहुत ज़्यादा इजी है, वो ऑटोमेटिक आपका साइन इन हो जाता है, ठीक है।
Then आपको अलाउ करना होगा परमिशंस को, ठीक है। अब पहले यहाँ पे आपको माउंट दिखा रहा था, अब यहाँ पे अनमाउंट दिखा रहा है। आप जैसे कि हमारा ऑलमोस्ट सिक्सटी फोर जी बी का पेन ड्राइव है जो कि यहाँ पे अभी शो कर रहा है, बट अभी भी फुल तरीके से हम जो भी डाटा है वो नहीं देख पा रहे। तो जो भी डाटा है उसे देखने के लिए हमने जो सेकंड एप्लीकेशन डाउनलोड किया था टोटल कमांडर, उस ऐप को ओपन करेंगे, एक्सेप्ट पे क्लिक करेंगे, अलाउ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपका आ गया इंटरनल स्टोरेज, हमने एस डी कार्ड भी लगा रखा है तो एस डी कार्ड यहाँ पे शो कर रहा है। यहाँ पे आपको देखिए जहाँ पे हम शो करें Microsoft U S B by Varagon software, simple आप इस पर क्लिक करेंगे, ये शो कर रहा है आपका पेन ड्राइव, ठीक है। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये आपका पेन ड्राइव यहाँ पे शो कर रहा है। आप इसे कॉपी कर सकते, मूव कर सकते, ओपन कर सकते, ठीक है। तो ये आपका पेन ड्राइव का पूरा डाटा यहाँ पे शो कर रहा है। तो इस तरीके से आप अपने किसी भी सैमसंग के डिवाइस में इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। Okay, so topic is cover. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.